Hello everyone, welcome back to another video. तो आज इस वीडियो में गाइस बहुत इंपॉर्टेंट हम बात करने वाले हैं। जो भी इम्पोर्टेंट बुक्स होती हैं जो कि रेफ़र करनी चाहिए for the preparation of MLT examination, whether it is of college examination और कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन, जो भी वैकेंसीज निकल रही है तैयारी करने के लिए जो भी बुक की ज़रूरत होती है MLT कोर्स के लिए, वो मैं आपको सारी बताने वाला हूँ। उसमें कौन सी मैं खुद रेफ़र करता हूँ या कौन सी मेरे हिसाब से बेस्ट है आपके लिए। आप मेरे बारे में थोड़ी बहुत चीज़ें यहाँ से पढ़ सकते हैं, why I am qualified to tell you these books. Okay, तो बेसिकली एक दिन मैं कमेंट देख रहा था, ठीक है, तो उसमें आप लोग कमेंट कर रहे हो कि सर ये कौन सी बुक से पीजीआई के लिए तैयारी करें या हिस्टोलॉजी की बेस्ट बुक बताओ, कौन सी बुक से आप पढ़ते हैं, एम्स के लिए कोई बुक्स बताओ सर, बेस्ट बुक्स कौन सी हैं एमसीक्यू के लिए या थ्योरी के लिए, प्लीज़ हेल्प। ये सारे कमेंट मैं देख रहा था, तो मैंने सोचा इसके लिए प्रॉपर एक वीडियो बना दूं मैं। तो बेसिकली आज इन सारे सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा। मैं मैं आपको सब्जेक्ट वाइज सारी बुक्स बता दूंगा। तो बात करते हैं फर्स्ट ईयर के सब्जेक्ट Anatomy की, ठीक है। तो Anatomy हमें बेसिकली इन दो बुक से हम पढ़ सकते हैं, आपको जो भी अच्छी लगे इनमें से उससे आप पढ़ लीजिए। पर्सनली मुझे जो Vishram Singh, प्रोफेसर Vishram singh की जो बुक है General Anatomy, वो मुझे ज़्यादा अच्छी लगी। बाकी आप general anatomy by B D Chaurasia sir भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो I like this one. Physiology के लिए जो मैं बुक रिकमेंड करूंगा वो आपको है, दो बुक हैं गाइस, एक इनमें से आपको चूज करनी है, कोई सी भी आप पढ़ सकते हैं। के semblingam पढ़ सकते हैं Medical Physiology की, या फिर इंदु खुराना। मेरे को पर्सनली इंदु खुराना ज़्यादा पसंद है, बाकी के semblingam भी बहुत अच्छी बुक है, तो बट मेरी चॉइस में ये मुझे पसंद है, मेरे को इससे ईजी लैंग्वेज लगता है, ठीक है। सो इसमें से आप कोई भी एक चूज़ कर सकते हैं। और गाइस General pathology में आपको बेसिक harsh mohan की बुक है, रॉबिन्सन बहुत टफ पड़ जाती है और बहुत लेंदी भी है, तो इसकी एक हैंडबुक आती है, ये छोटा पार्ट है, वही आपको रेफर कर लेना है, ठीक है। General pathology की हैंडबुक जो होती है, ओके। फॉर the biochemistry में दो बुक रिकमेंड करूंगा, एक से आपको पढ़नी है थ्योरी जो कि यू सत्यनारायण से पढ़नी है, और प्रैक्टिकल की जो बुक आपको पढ़नी है वो एस मोहांटी, श्रुति मोहांटी करके बुक है Practical Biochemistry की, वो पढ़नी है आपको, ठीक है। Quality control के लिए गाइस दो बुक्स मैं सजेस्ट करूंगा आपको, एक तो WHO के द्वारा बुक दी है लैब क्वालिटी मैनेजमेंट की, वो आपको पढ़नी है, और biorad का ये मैनुअल मिलता है वो आपको पढ़ना है for the quality control, okay, जो भी सब्जेक्ट्स होते हैं। ब्लड बैंक के लिए गाइस आपको दो पढ़नी है, कैथी पढ़नी है, एक तो basic and applied concept of blood banking and transfusion practices ये वाली, और एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का Training module है, ये आप डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में, वो website पे अवेलेबल है, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना है, ये दो आपको ब्लड बैंक के लिए रेफर करनी है।
हिस्टोलॉजी के लिए बेस्ट गाइस मेरे को ये बहुत पसंद है, प्रणब दे, इजी लैंग्वेज, बहुत ऑर्गेनाइज वे में नोट्स हैं, बट कुछ लोगों को जिनको और पढ़ना है वो ये भी पढ़ सकते हैं, ये भी अच्छी बुक है संतोष कुमार मंडल सर की, ठीक है। माइक्रोबायोलॉजी गाइस थ्योरी के लिए सारे माइक्रोबायोलॉजी इवन वायरो बैक्टीरियो सब इंक्लूडेड होता है इसमें, तो essential of microbiology by Apurva Shastri आपको पढ़नी है, ठीक है। रिव्यू नहीं पढ़ना, डिटेल वाला बुक पढ़ना है, ठीक है। और प्रैक्टिकल के लिए आपको मैकी और मैकार्टनी पढ़नी है। थोड़ा सेलेक्टिवली पढ़िएगा, बहुत लेंदी बुक है और बहुत थोड़ा एडवांस लेवल की है, ठीक है। तो सिलेक्टिवली पढ़ना है आपको जो आपके सब्जेक्ट्स में टॉपिक हो वो वाले सिलेबस में जो टॉपिक है आपके। तो माइक्रोबायोलॉजी के लिए ये दो दो बुक रिकमेंड करूंगा मैं। अब बेसिकली थोड़ा कॉम्पिटिटिव की तरफ बढ़ते हैं, तो क्लिनिकल पैथोलॉजी जिसमें urine examination, CSF examination, synovial fluid examination, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो वो है आपकी एम शिरीष कौथलकर, ये जो सर हैं इनकी बुक है इसेंशियल ऑफ क्लिनिकल पैथोलॉजी। बहुत सारा पेपर इसी से बनता है और इन्हीं की हिमेटोलॉजी का भी एक पार्ट है, तो वो भी आप इसेंशियल ऑफ हिमेटोलॉजी पढ़ सकते हैं। बाकी गाइस जो सबसे मैं बोलूँगा आपको जो खरीदनी ही खरीदनी है वो है आपकी गॉडकर। आपको फर्स्ट ईयर से ही ये खरीदनी है और पूरे तीन साल के कोर्स में या दो साल जो लोग DMLT कर रहे हैं वो आपको पूरे थ्रू आउट द ईयर्स आपको करना है, ठीक है। First year, second year, third year या फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर ये कंप्लीट करना है। प्लस साथ में एमसीक्यू ये भी आपको फर्स्ट ईयर में ही खरीदनी है, तब जाके आप तीन साल में ये दोनों बुक खत्म कर पाओगे। सिर्फ कॉम्पिटेटिव पर्पस के लिए बुक आप लोगे तो आप बहुत जल्दी कवर नहीं कर पाओगे और बहुत सारा टाइम आज आप इस बुक्स में वेस्ट कर दोगे, ठीक है। तो आपको अगर ये दो बुक पढ़नी है तो आपको फर्स्ट ईयर college टाइम से ही पढ़नी है, जब आप एडमिशन लोगे MLT में। दोनों बुक को कंटिन्यू करते चलना है, अदरवाइज ये दो दो हज़ार पन्नों की बुक है गॉडकर वगैरह, तो आप नहीं कवर कर सकते इसे for the purpose of competition, ठीक है। तो competition के लिए बिल्कुल रिकमेंडेड नहीं है, बट थ्योरी के लिए और आप थ्रू आउट द सिलेबस, आप थ्रू आउट द कोर्स आप पढ़ेंगे तो बेनिफिशियल है। एमसीक्यू इसमें भी दस पंद्रह हज़ार क्वेश्चन है, तो उसके लिए हज़ार क्वेश्चन आपको मैक्सिमम ज़रूरत होती है सॉल्व करने की, ठीक है। हाई क्वालिटी एमसीक्यू होंगे तो, ठीक है। तो अगर ये भी आप फर्स्ट ईयर में पढ़ते हैं तो बेस्ट है आपके लिए। MLT की ये दो बुक मैं रिकमेंड करता हूँ। बाकी बेस्ट बुक्स की बात करें या जो मेरी बहुत हेल्प की है जिससे मैं पढ़ता हूँ, मैंने इतने सारे एग्जाम निकाल रखे हैं, तो वो है गाइस PYQ पेपर्स। मैं PYQ पेपर बहुत सारे सॉल्व करता हूँ और उसके वीडियोस भी आपके लिए लाता हूँ। तो ये आपका बेस्ट है, बेस्ट चीज़, क्योंकि PYQ से ही सारा चीज़ें आता है, ठीक है। बाकी क्विक रिवीजन और रिव्यू करना है, अगर आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया, आपने तीन साल college के अच्छे से गुजारे हैं, अच्छे परसेंटेज है आपके, आपको रिवाइज करना है, तो एक फॉरेन ऑथर की बुक है वैलेरी की, quick review cards for MLT, ML medical laboratory science, ये बेस्ट है मेरे हिसाब से, मेरे को यही पड़ती है, मेरे पास यही पड़ी हुई है फिजिकल कॉपी, ठीक है।
तो आई लाइक दिस वन. बाकी थोड़ी एडवांस लेवल की थ्योरी और एमसीक्यूज के लिए आप success in clinical laboratory science ये पढ़िए, ये भी फॉरेन ऑथर की बुक है, but definitely it will increase your in depth knowledge. Okay, so this is what I read for competitive purpose, है ना। बिकॉज मेरा बेसिक बहुत स्ट्रांग था तो मैंने पीवाईक्यू बहुत सारे सॉल्व करे हैं, मैंने रिवाइज किया है, मैंने थोड़े मेरे जो टॉपिक वीक्स थे उसको मैंने एडवांस लेवल तक पढ़ा है, ठीक है। तो this is why I am certainly perform good at examinations. Other I was say miscellaneous, but these are good book. अगर आपके पास टाइम है तो ही पढ़े। एक तो है प्रैक्टिकल हेमाटोलॉजी, अगर आप अलग से पढ़ना चाहते हैं हेमाटोलॉजी को डिटेल में। डेसी है, इसे बाइबल बोलते हैं, लैब हेमाटोलॉजी का बाइबल, है ना। और आप क्लिनिकल लेबोरेटरी साइंस का एक आता है मैरी लुइस का, मैम का ये, ठीक है, ये बहुत अच्छी बुक है, आपके पास टाइम है तो पढ़ो। ये बुक मैं इसलिए आपको बोल रहा हूँ टाइम है पढ़ो, क्योंकि ये बहुत मोटी बुक है। कॉम्पिटेटिव पर्पस के लिए आपको मोर देन 500 पेजेस की बुक रिकमेंड नहीं करूँगा मैं, ठीक है, क्योंकि आप वो पढ़ ही नहीं पाओगे, आपको पहले बहुत ऑर्गेनाइजेशन करना पड़ेगा इस चीज़ के लिए, ठीक है। Henry's clinical diagnosis and management by laboratory method, ये भी बहुत अच्छी बुक है, टाइम है तो आप ये पढ़ सकते हैं, ये तीन book. So this is basically all about the important books जो मैं पढ़ता हूँ या मैं आपको रिकमेंड करता हूँ पढ़ने के लिए। So all the best for journey. और मेरा एक कोट याद रखिए, reading one book ten times is far better than reading ten book at one time. मतलब अगर आप एक बुक को दस बार पढ़ के रिवाइज करेंगे तो बहुत बेस्ट है, रादर देन आप दस बुक को एक ही बार पढ़ते हैं और सब भूल जाते हैं, ठीक है। So all the best, I hope आपको सारी इंपॉर्टेंट बुक्स पता चल गई हो। अब आपकी प्रिपरेशन में कोई भी बाधा नहीं आएगी, आ, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा कि सर मैं कौन सी बुक से क्या पढ़ूँ। दीज आर बेस्ट बुक्स, अगर आप कर लेंगे ये, ये खरीद के पढ़ लेंगे आप, तो आई कैन गारंटी कि आप बहुत अच्छा एग्जामिनेशन में परफॉर्म करोगे, ठीक है। So all the best, thank you so much for watching.